कॉटन बर्ट्स को आम तोर पर कान को साफ करने वाली एक रूई के फाहे वाली तीली के रूप में जाना जाता है कान को साफ करने वाला ये यंद्र अब सौंधर प्रसाधन और इलेक्ट्रोनिक और अन्य मेडिकल इंडस्ट्रीज में भी काम आने वाला एक टूल माना जाने लगा है अब इस चोटी से cotton birds की अनेक शेत्रों में डिमांड होने के कारण इसका बिजनस शुरू करना एक अच्छा काम हो सकता है एक अनुमान के नुसार 2017 में दुनिया भर में cotton birds का बिजनस 3,86,250 करोड का चल रहा था इससे समझा जा सकता है कि इस cotton birds का कितना बड़ा बाजार है और इसके भविश्य की कितनी अच्छी संभावना है भारत में ये बिजनस महानगरों बड़े नगरों में तेजी से चलता है चोटे गाउं और कस्पों में रहने वाले लोग आस पास के सामान से इसे देशी तरीके से बना कर काम चला लेते हैं इसलिए इस cotton birds का बिजनस महानगरों में किया जाना चाहिए इस काम को कोई भी कर सकता है इसके लिए किसी खास योग्यता अथवा किसी खास ट्रेनिंग की जरूरत नहीं होती है महिला और पुरिश दोनों ही के business कर सकते हैं दो तरह से शुत्रु कर सकते हैं business पहला आप market में बनी तीलिया यानी बर्ट ला सकते हैं साधि कपास यानी रूइ भी लाकर आप अपने हाथों से बना उसको नज़िकी के medical store, turnover store और किराने की दुकान में बेच सकते हैं दूसरा आटोमेटिक मशीन लगाकर बड़े पैमाने पर उत्पादन करके बिसनस शुरू कर सकते हैं इसमें मैन पावर की भी जरूरत पढ़ती है चार तरह की होते हैं कॉटन बड्स प्लास्टिक कॉटन बड्स रोल्ड पेपर कॉटन बड्स लकड़ी के कॉटन बड्स कॉटन तो कॉटन से लाइसेंस लेने होंगे फिर्म का रेजिस्ट्रेशन जी एस्ट नमबर ट्रेड लाइसेंस नगर निगम या नगर पालिका का लेना होगा पेटेंट कराने के लिए ट्रेडमार्क एंड पेटेंट से रिजिस्ट्रेशन कराना, एक्सपोर्ट के लिए आईस नंबर हासिल करना होगा, लागत पर करें अवश्य विचार, इस बिजनस में कितनी लागत आ सकती है, ये बिजनस के साइस पर निर्वर करता है, यदि कोई अपने घर पर छोटा मोटा काम करता है, वो काम हजारों में ही शुरू हो सकता है, क्योंकि उसे ना तो जमीन पर पैसा खर्च करना होगा और ना ही मशीन लेनी होगी, स्मॉल स्केल तीस से पचास हजार, मीडियम स्केल एक लाग से दो लाग, लाट स्केल दस से पंदरा लाग, मुनाफ़ा कितना होगा जानिए, घ कहाँ पर बेचने जाएं, मैडिकल इंडस्ट्री, मैडिकल से जुड़े अस्पताल, मैडिकल कॉलेज, मैडिकल स्टोर, क्लीनिक आदी से संपर करके अपना प्रड़क्ट बेच सकते हैं, वहाँ पर आंक, कान, नाक और गले की बिमारियों में इस कॉटन बट का इस्तेमाल किया सकता है, इसके अलावा DNA, करोना में टेस्ट के लिए स्वाप कलेक्शन में इस कॉटन बट का इस्तेमाल किया जाता है, कॉस्मेटिक इंडस्ट्री, मैडिकल के बाद सबसे बड़ा मार्केट कॉस्मेटिक इंडस्ट्री है, जहां विशेश तोर पर महिलाएं, मीकप, स्किन टोन के लिए क्रीम लगाते वक्त इस कॉटन बट की जरूरत पड़ती है, नाखुन से जुड़े काम में भी ये कॉटन बट काम आता है, जैसे नाखुन के सेट करने और उनको रंगीन करने के लिए और नेलाट को फाइनल टचिंग के लिए इस कॉटन बट का इस्ति कार्ट मिंत्रा डॉट कॉम आपके लिए सही मारकेट हो सकती है, बिजनस टू बिजनस एकॉमर्स कमपनी की वेब साइट से टाई अप करके अपना प्रोड़क्ट बेश सकते हैं, इसमें अरिबाबा, इंडिया मार्ट, ट्रेड इंडिया, एक्सपोर्ट इंडिया आपके खरीदार बनकर आपकी मदद कर सकते हैं, ऑनलाइन स्टोर, ऑनलाइन स्टोर से भी संपर करके अपने माल को बेच सकते हैं, बिजनस करने के लिए, आपको पैकिंग पर विशेज ध्यान देना होगा, आपकी पैकिंग खुबसूरत होगी तो कस्टमर आपके प्रोड़क्ट को लगाने के लिए आपको 100-150 वर्क फीड की जगा की अवशकता होगी, इसके लिए आपको अपना तयार माल और कच्चा सामान को स्टोर करने के लिए आपको जगा चाहिए होगी, लाज स्केल पर आपको आपको आटोमेटिक मशीन लगाने के लिए आपको कम से कम तीन कमर की जगा की ज़रूरत होगी एक मशीन रूम प्लस वरक्शॉप एक कमरा स्टोर रूम जहां पर कच्चा और तयार माल रखा जा सके तीसरा मैनेजमेंट रूम या मार्केटिंग रूम कच्चे माल में आपको क्या क्या ज़रूरत होगी स्पाइंडल बड या तीलियां जुसके दोनों सिरों में रूई लपेटी जाती है उसे स्पाइंडल बड या तीली कहते हैं ये तीली लकड़ी रोल्ड पेपर प्लास्टिक बांबू की बनी होती है ये बहुत हलकी होता था इसकी लंबाई 5-7 सेंटीमेटर होती है स्पाइंडल के दोनों सिरों में रूई को अच्छी तरह से चिपकाने के लिए इस्तिमाल किये जाने वाला एक कैमिकल है एबसॉर्बेंट कोड़न या कपास या रूय स्पाइंडल के दोनों सिरों पर लपेटी जाती हैं मशिने कौन सी लगती है ऑमानफ श्रम यानि मैन प्रेंड यानि प्रशिक्षित व्यक्तियों के आविशक्ता होती है और इसके साथ तीन अकुशल स्व्रमिकों के आविशक्ता होती है ओके क्रेडिट बिजनस ओके है